जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपसे Jharkhand बोर्ड के क्लास 12 के छात्रों के कल होने वाले हिस्ट्री यानी कि इतिहास के पंद्रहों चैप्टर से 10-10 VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर लेकर के आया हूं। यानी कि कुल मिलाकर के 150 VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर लेकर के आया हूं, जो आप सभी छात्रों के लिए काफी महत्वपूर्ण है और इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपके कल होने वाले बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपका चैप्टर नंबर एक से लेकर के पंद्रह तक के सभी VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को एक एक करके देखते हैं। और दोस्तों आपका इतिहास विषय का पहला चैप्टर है ईंट मनके तथा अस्थियां हड़प्पा सभ्यता। और इस चैप्टर का जो पहला VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न है वह है कि हड़प्पा का उत्खनन किया था। हड़प्पा का उत्खनन किसने किया था? तो दयाराम साहनी ने किया था 1921 ईस्वी में। दोस्तों इसके अलावे मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, रंगपुर इत्यादि जो पुरातात्विक स्थल हैं तो उसका उत्खनन कब किसने किया और वो कहाँ पर स्थित है उसे भी याद करके रख लीजिएगा, ताकि बोर्ड एग्जाम में आपको किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं हो। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो दूसरा प्रश्न आपका है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी, तो कौन थी? तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, जो आपका ऑप्शन नंबर सी में है, यानी कि आपका सही उत्तर है। इसका तीसरा प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा नगर है वो आपका मोहनजोदड़ो था, जो आप, आपका ऑप्शन नंबर ये में है। इसका चौथा प्रश्न है कि मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की? तो मोहनजोदड़ो की खोज की थी राखाल दास बनर्जी ने, जो आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो पांचवा प्रश्न है वह है कि सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ पर मिले हैं? तो ये आपको मिले हैं बी यानी कि मोहनजोदड़ो में। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आपका इस चैप्टर का जो छठा महत्वपूर्ण प्रश्न है वह है कि लोथल कहाँ पर स्थित है? तो ये लोथल आपका कहाँ पर स्थित है? गुजरात में, ऑप्शन नंबर ये आपका सही है। इसका सातवां प्रश्न है कि कालीबंगा कहाँ पर स्थित है? तो कालीबंगा आपका राजस्थान में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो आठवां प्रश्न है कि पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं है? तो इसमें जो हम लोग देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए में साहित्य है, बी में सिक्के हैं, सी में अभिलेख है और डी में भग्नावशेष है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये साहित्य। इसका नौवां प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला, मृतकों का टीला के रूप में विख्यात है? तो इसका सही उत्तर होगा option number B Mohenjodaro. Mohenjodaro का जो अर्थ होता है वो होता है मृतकों का टीला।
दोस्तों, इसका तो आगे हम लोग बढ़ें तो आगे आपका दसवां प्रश्न है, जिसमें पूछा गया कि सिंधु घाटी सभ्यता में हल का प्रमाण मिला है। हल जो है जिसका प्रयोग खेती करने में किया जाता था, तो इसका प्रमाण कहाँ पर मिला है? तो इसका आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, कालीबंगा में। कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान में है। दोस्तों, इसके बाद अगला आपका चैप्टर है राजा, किसान और नगर, आरंभिक राज्य और अर्थव्यवस्थाएं। और इस चैप्टर का आपका जो पहला VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न है वह है कि कौटिल्य की कीर्ति है। तो कौटिल्य ने किसको लिखा है? तो अर्थशास्त्र को लिखा है, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ें तो आपका इस चैप्टर का दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक था चंद्रगुप्त मौर्य, जिसने मौर्य वंश की स्थापना की थी। इसका तीसरा प्रश्न है कि भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, समुद्रगुप्त को। दोस्तों, ये जो नेपोलियन है, नेपोलियन फ्रांस का सम्राट था और वो वहां पर 1804 ईस्वी में सम्राट बना था। तो भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को, जो आप लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी में देख रहे हैं। दोस्तों, इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो चौथा प्रश्न है वह है कि फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। इसका पांचवा प्रश्न है कि प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त शासक से है? तो इसका सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर बी, समुद्रगुप्त के शासनकाल में। तो दोस्तों, इस तरह से हम लोगों ने पांच प्रश्नों के उत्तर को देखा। इसका छठा प्रश्न है कि इंडिका की रचना किसने की थी? तो ये बहुत ही आसान प्रश्न है और इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, मेगास्थनीज। दोस्तों, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो सातवां प्रश्न है कि मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक कौन था? तो मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक था ऑप्शन नंबर ये अशोक। यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं ये पहला शासक था, ये दूसरा शासक था और ये जो आपका है तीसरा शासक था अशोक। इसके बाद आठवां प्रश्न है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो दोस्तों अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, कौटिल्य चाणक्य। ठीक है, इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपके दूसरे चैप्टर का जो नौवां महत्वपूर्ण प्रश्न है वह है कि वज्जी को सामाजिक ग्रंथों में कहा गया है, तो इसको क्या कहा गया है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, गणतंत्र। ठीक है, इसका दसवां प्रश्न है कि अर्थशास्त्र एवं इंडिका से किस राजवंश के बारे में जानकारी मिलती है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये मौर्य वंश का। तो इस तरह से हम लोगों ने दूसरे चैप्टर के सभी दस प्रश्नों के उत्तर को भी देख लिया। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका इतिहास का जो तीसरा चैप्टर है सामाजिक इतिहास महाभारत के विशेष संदर्भ में, और इस चैप्टर का पहला वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि महाभारत की रचना किसने की, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी वेद व्यास ने। दोस्तों वाल्मीकि ने रामायण की रचना की थी और वहीं पर रामचरितमानस की रचना किसने की थी, आप लोग कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइए। इसका दूसरा प्रश्न है कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है, तो महाभारत की रचना हुई है संस्कृत भाषा में, यानी कि ऑप्शन नंबर ये आपका सही है। तो इस तरह से हम लोगों ने तीसरे चैप्टर के दो प्रश्नों के उत्तर को देखा। इसका तीसरा प्रश्न है कि महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र के मैदान में कितने दिन तक चला था, तो दोस्तों ये 18 दिन तक चला था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। चौथा प्रश्न है कि महाभारत में कुल श्लोकों की संख्या क्या है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी एक लाख दो सौ सत्रह। तो इस तरह से चार प्रश्न के उत्तर को देखा। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो पांचवा प्रश्न है कि ऋग्वेद की रचना कब हुई थी, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। इसका छठा प्रश्न है कि भगवत गीता का अंग्रेजी में किसने अनुवाद किया है, तो दोस्तों इसका जो अनुवाद करने वाले हैं वो है आपके ऑप्शन नंबर ये वाले चार्ल्स विल्किन ने। तो इस तरह से छठे प्रश्न के उत्तर को हम लोगों ने देखा। इसका सातवां प्रश्न है कि महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी एक सौ दुवें अध्याय। तो इस तरह से हम लोगों ने इसके उत्तर को देखा। इसका आठवां प्रश्न है कि कर्मणे वाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन श्रीमद् भागवत गीता के किस अध्याय में वर्णित है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी द्वितीय अध्याय में। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका इस चैप्टर का नौवां प्रश्न है कि गंगा पुत्र किसे कहा जाता है, तो दोस्तों गंगा पुत्र कहा जाता है भीष्म को, ऑप्शन नंबर सी। इसका दसवां प्रश्न है कि महाभारत में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों इस तरह से आपका जो इतिहास का तीसरा चैप्टर था उसके दस प्रश्नों के उत्तर को हम लोगों ने देखा। इसका चौथा चैप्टर आपका है विचारक, विश्वास और इमारतें, सांस्कृतिक विकास। और इस चैप्टर का जो पहला वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है वह है कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी बोध गया में। इसका दूसरा प्रश्न है कि बुद्ध चरित्र की रचना किसने की है, तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी अश्वघोष। अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र की रचना की थी। इसका तीसरा प्रश्न है कि कुंडलवन कश्मीर में चतुर्थ बौद्ध संगीति किस शासक के काल में हुआ था, तो ये आपका हुआ था ऑप्शन नंबर बी, कनिष्क के शासनकाल में। तो इस तरह से हम लोगों ने तीसरे प्रश्न के उत्तर को भी देखा। चौथा प्रश्न है कि पुराणों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों पुराणों की संख्या जो है वो 18 है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। पांचवा प्रश्न है कि प्राचीन भारत में धर्म की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो ये आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, अशोक ने शुरू की थी। तो इस तरह से पांचवें प्रश्न के उत्तर को भी हम लोगों ने देख लिया। इसका छठा प्रश्न है कि वेदों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों वेदों की संख्या चार है और कौन कौन सा आप लोग जानते हैं? ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद और, और एक क्या होता है आप लोग कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। इसका सातवां प्रश्न है कि श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो इसका सही उत्तर होगा जैन धर्म से। झारखंड का जो पारसनाथ है वो जो है जैन धर्मावलंबियों का सबसे पवित्र स्थल माना जाता है। और यहाँ पर जो पूछा गया था कि श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है, तो जैन धर्म से है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ तक के प्रश्नों के उत्तर को देखा। इसके बाद आठवां प्रश्न है कि स्तूप संबंधित है, तो स्तूप किससे संबंधित है? तो ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। इसका नौवां प्रश्न है कि महावीर का जन्म हुआ था, तो महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कुंडलवन वैशाली में। इसका दसवां प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कपिलवस्तु में। दोस्तों इसके बाद आपके इतिहास विषय का पांचवा चैप्टर है मुगल साम्राज्य कृषि संबंध, और इस चैप्टर का जो पहला VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न है वह है कि आईने अकबरी किसने लिखी? तो दोस्तों आईने अकबरी किसने लिखा था? ये लिखा था अबुल फजल ने, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। इसका दूसरा प्रश्न है कि अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो इसकी रचना भी किसने किया था? अबुल फजल ने किया था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो तीसरा प्रश्न है वह है कि अकबर ने अबुल फजल से अपने स्वयं के काल का इतिहास लिखवाया, प्राचीन काल में ऐसी परंपरा कहाँ थी? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये, चीन में। इसका चौथा प्रश्न है कि आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, पांच भागों में विभक्त है। इसका हम लोग आगे बढ़ें तो इस चैप्टर का आपका पांचवा प्रश्न है कि अकबरनामा एवं आईने अकबरी के अनुवादक कौन थे? तो यहाँ पर जो हम लोग ऑप्शन देख रहे हैं, ऑप्शन ए में दिया वेब्रिज, बी में दिया जेरेट और सी में दिया ब्लॉचमैन और यहाँ पर दिया है डी में सभी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी। इसका छठा प्रश्न है कि अबुल फजल कृत आईने अकबरी में किसके शासन का वर्णन है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, अकबर के शासन का वर्णन है। इसका सातवां प्रश्न है कि अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो दोस्तों अकबर का जो वित्त मंत्री था वो था टोडरमल, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा।
इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आठवां प्रश्न है, प्रश्न है कि किस ग्रंथ में आदम से लेकर अकबर के काल तक का इतिहास मिलता है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी अकबरनामा। अकबरनामा में आदम से लेकर के अकबर तक के काल का इतिहास मिलता है। इसका नौवां प्रश्न है कि तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तो दोस्तों ये प्रतिबंध लगाया था जहांगीर ने, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो पांचवा चैप्टर का अंतिम यानी कि दसवां जो प्रश्न है वो है कि तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये अकबर ने। अकबर ने जो है तंबाकू का सेवन सबसे पहले किया था मुगल सम्राटों में। तो इस तरह से पांच चैप्टर के सभी प्रश्नों के उत्तर को हम लोगों ने देख लिया। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपके इतिहास विषय का छठा चैप्टर है मुगल साम्राज्य इतिवृत्त द्वारा इतिहास का पुनर्निर्माण। और इस चैप्टर का पहला VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों मुगल काल में जिले को सरकार कहा जाता था। वर्तमान समय में कहते हैं ना कि झारखंड में कितने जिले हैं, तो उत्तर है 24 जिले। अगर ये मुगल काल में होता तो क्या कहते कि झारखंड में कुल कितने सरकार हैं, तो 24 सरकार हैं, इस तरह से कहा जाता। तो यहाँ पर इस प्रश्न के उत्तर को हम लोगों ने देखा कि जिले को जो है सरकार कहा जाता था मुगल प्रशासन में। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो इस चैप्टर का आपका दूसरा प्रश्न है कि शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है। ख्वाजा गरीब नवाज का जो दरगाह है वो कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये राजस्थान के अजमेर में है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है। इसका तीसरा प्रश्न है कि किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर से जजिया कर हटाया था? तो इसका सही उत्तर होगा अकबर महान ने, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो चौथा प्रश्न है कि आलमगीर के नाम से कौन सा मुगल बादशाह जाना जाता था? तो ये होगा आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब। औरंगजेब जो है इसको आलमगीर के नाम से भी जाना जाता था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो पांचवा प्रश्न है वो है कि औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया, कहाँ पर बिताया? पूर्वी भारत, पश्चिमी भारत, दक्षिणी भारत या उत्तर भारत? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी दक्षिण भारत में। इसका छठा प्रश्न है कि भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो दोस्तों भारत का जो अंतिम मुगल सम्राट था वो बहादुर शाह जफर था, जो ऑप्शन नंबर डी में है, जिसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति या फिर कहें कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किया था और इस समय इनका जो उम्र है इक्यासी साल था। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो सातवां प्रश्न है कि बुलंद दरवाजा कहाँ है? तो इसका सही उत्तर होगा फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी में 1571 ईस्वी में बुलंद दरवाजा का निर्माण किया गया था। तो इस तरह से हम लोगों ने सातवें प्रश्न के उत्तर को देखा। इसका आठवां प्रश्न आपका है कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? बहुत ही आसान प्रश्न है और इसका सही उत्तर होगा शाहजहां ने इसका निर्माण करवाया था।
और दोस्तों ये जो बनना शुरू हुआ था 1632 ईस्वी में बनना शुरू हुआ था और कंप्लीट कब हुआ था आप लोग कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका नौवां प्रश्न है कि ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये आपका जो है यमुना नदी के किनारे स्थित है। ताजमहल कहाँ पर है? यमुना नदी के किनारे है। इसका दसवां प्रश्न है कि भारत में सुलह ये कुल की नीति का प्रतिपादन किसने किया? तो ये किया था अकबर महान ने, ऑप्शन नंबर बी, जिसने दीन ये इलाही धर्म का शुरुआत किया था। तो इस तरह से हम लोगों ने दस प्रश्नों के उत्तर को देख लिया। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपके इतिहास विषय का सातवां चैप्टर है हम्पी विजयनगर का स्थापत्य। और इस चैप्टर का पहला वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? और ये जो आपका Jharkhand Board Exam 2016 में भी पूछा गया था, जिसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी हरिहर एवं बुक्का राय ने। दोस्तों हरिहर एवं बुक्का राय ने 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी, जो संगम वंश के शासक थे। इसका दूसरा प्रश्न है कि हम्पी को यूनेस्को द्वारा विश्व पुरातत्व स्थल किस वर्ष घोषित किया गया था? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी 1986 ईस्वी में। तो इस तरह से हम लोगों ने दो प्रश्नों के उत्तर को देखा। इसका तीसरा प्रश्न है कि रूस में भारत विद्या का जनक यानी कि फादर ऑफ रशियन आइडियोलॉजी किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा option number C G S Lebedev को। इसका चौथा प्रश्न है कि गोपुरम का संबंध है, तो गोपुरम का संबंध किससे है? तो ये मंदिर से है। मंदिर के प्रवेश द्वार को क्या कहते थे? गोपुरम कहा जाता था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो पांचवा प्रश्न आपका है कि आमुक्त माल्याद किसने लिखी? तो इसका सही उत्तर होगा कृष्ण देवराय, जो आपका यहाँ पर है। इसका छठा प्रश्न है कि विजयनगर साम्राज्य द्वारा असैनिक और सैनिक सेवा के लिए दिए जाने वाला भूमिदान क्या कहलाता था? तो ये कहलाता था अमरम, जो आपका यहाँ ऑप्शन नंबर डी में है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका सातवां प्रश्न है कि गोपुरम से आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों मंदिरों के प्रवेश द्वार को गोपुरम कहा जाता था, जो आपका ऑप्शन नंबर ये में दिया गया है। इसका आठवां प्रश्न है कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका हम्पी में है, ऑप्शन नंबर ये सही है। इसका नौवां प्रश्न है कि आयंगर व्यवस्था संबंधित थी, तो किससे संबंधित थी? तो ये विजयनगर साम्राज्य से संबंधित थी, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। इसका दसवां प्रश्न है कि हरिहर एवं बुका किस वंश के शासक थे? तो ये आपका संगम वंश के शासक थे, ऑप्शन नंबर ये सही है। तो हम लोग आगे बढ़े तो आपका आठवां चैप्टर है भक्ति सूफी परंपराएं, और इसमें आपका पहला वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो ये आपका अजमेर राजस्थान में है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका दूसरा प्रश्न है कि बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो कबीर का उपदेश संग्रहित है। तीसरा प्रश्न है कि निम्न में से महिला रसवादी संत कौन थी? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी रबिया। इसका चौथा प्रश्न है कि निम्न में से महिला संत थी तो कौन थी?
मीरा है, अंडाल है, कराइकल है और इनमें से सभी। तो इसका सही उत्तर होगा इनमें से सभी थे। इसका हम लोग आगे बढ़ें तो पांचवा प्रश्न है कि निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? तो इसमें जो हम लोग देख रहे हैं चिश्ती है, सुहरावर्दी है, कादिरी है, फिरदौसी है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये चिश्ती सूफी सिलसिले से। इसका छठा प्रश्न है कि तलवंडी ननकाना साहिब किनका जन्म स्थान है? तो दोस्तों ये जन्म स्थान है गुरु नानक का, ऑप्शन नंबर बी सही है। इसका सातवां प्रश्न है कि कबीर शिष्य थे, किसके शिष्य थे? तो ये रामानंद के थे, ऑप्शन नंबर सी सही है। इसका हम लोग आगे बढ़े तो आठवां प्रश्न है आपके लिए कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? तो दोस्तों इसका शुरुआत किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने और इसको पूरा किया था इल्तुतमिश ने। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका नौवां प्रश्न है कि रामानंद के शिष्य कौन थे? तो दोस्तों रामानंद के शिष्य कौन कौन थे? रैदास भी थे, कबीर भी थे, धन्ना और पीपा भी थे, यानी कि इनमें से सभी सही होगा। इसका दसवां प्रश्न है कि बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे? तो वो थे चैतन्य महाप्रभु। ये जो ऑप्शन है ये आपका सही होगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने कुल मिलाकर के आठ चैप्टर के कुल मिलाकर के 80 VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को देख लिया है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका नौवां चैप्टर है आतरियों के नजरिए, और इस चैप्टर का पहला VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो ये आया था मोहम्मद गजनवी के साथ में। इसका दूसरा प्रश्न है कि अलबरूनी किस भाषा का जानकार नहीं था? तो दोस्तों ये जो अलबरूनी है ये संस्कृत भाषा, सीरियाई भाषा और हिब्रू भाषा का जानकार था, लेकिन सी में जो दिया यूनानी भाषा इसका जानकार नहीं था, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका तीसरा प्रश्न है कि किताब उल हिंद अथवा तहकीक ये हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा हुआ है? तो दोस्तों इसमें लिखा हुआ है अलबरूनी का यात्रा वृत्तांत। इसका चौथा प्रश्न है कि किस विदेशी यात्री ने पुराणों का अध्ययन किया? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये अलबरूनी ने। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आगे आपका पांचवा प्रश्न है जिसमें दिया गया कि हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री भारत आया था? तो यहाँ जो हम लोग देख रहे हैं ये में अब्दुल रजाक, बी में अलबरूनी, सी में बर्नियर और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका छठा प्रश्न है कि इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा है? तो दोस्तों इसने अपनी यात्रा का विवरण जो है अरबी भाषा में लिखा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही है। इसका सातवां प्रश्न है कि इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो ये था मोरक्को का यात्री, ऑप्शन नंबर ये सही होगा।
इसका हम लोग आगे बढ़ें तो आठवां प्रश्न है कि मोहम्मद इब्न जुजिये ने मोरक्को के सुल्तान के कहने पर किसका यात्रा वृत्तांत लिखा? तो इसका सही उत्तर होगा आपका option number B, Ibn Battuta का। इसका नौवां प्रश्न है कि अपनी आंखों के सामने सती प्रथा का दृश्य देखकर कौन विदेशी यात्री मूर्छित हो गया था? तो इसका सही उत्तर होगा option number C, Ibn Battuta. इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका इस चैप्टर का दसवां प्रश्न है कि फ्रांसवा बर्नियर था, क्या था? एक इतिहासकार था, एक राजनीतिक दार्शनिक था, एक चिकित्सक था, इनमें सभी था। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो दसवां चैप्टर है कि उपनिवेशवाद, सरकारी अभिलेखों का अध्ययन। और इस चैप्टर का पहला VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? तो इसमें सही उत्तर होगा पुर्तगाली। पुर्तगाल का जो वास्को डिगामा है वही सबसे पहले भारत आया था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। तो इस तरह से हम लोगों ने इस चैप्टर के पहले प्रश्न के उत्तर को देखा। इसका दूसरा प्रश्न है कि भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो वो था वास्को डिगामा, जो अभी हमने बताया चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो तीसरा प्रश्न है कि भारत में अंग्रेजों द्वारा उपनिवेश की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका जो हम लोग उद्देश्य देख रहे हैं, दिया हुआ है कच्चा माल प्राप्त करना, दूसरा में दिया भारत का विकास करना, तीसरा में दिया है उनके द्वारा निर्मित वस्तु को भारत में बेचना, और चौथा में दिया भारत में शिक्षा का विस्तार करना। तो यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं आपका ये जो ऑप्शन है यानी कि दूसरा और चौथा ये गलत है। सही कौन कौन है? पहला और तीसरा, यानी कि पहला तीसरा कहाँ पर है, ये आपका सही होगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आगे आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर चार, जिसमें लिखा हुआ है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी सोलह सौ ईस्वी में। दोस्तों कुल मिलाकर के सौ व्यापारियों ने मिल करके लंदन में जो है सोलह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका पांचवा प्रश्न है कि किसको बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने का श्रेय दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त को शुरू किया था। इसका छठा प्रश्न है कि महालवाड़ी व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई थी? तो इसका सही उत्तर होगा option number C, Lord Bentinck. दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो सातवां प्रश्न है वह है कि दामिनी को क्या था? तो ये था आपका भूभाग। यहाँ जो देख रहे हैं उपाधि, तलवार या जागीर ये नहीं था, बल्कि सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये भूभाग। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो आठवां प्रश्न है वह कि अस्थायी बंदोबस्त संबंधित था, किससे था? तो ये आपका जो है कॉर्नवालिस से संबंधित था, लॉर्ड कॉर्नवालिस से। इसका नौवां प्रश्न है कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसने प्रदान की थी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा शाह आलम द्वितीय ने प्रदान की थी।
इसका दसवां प्रश्न है कि महालवाड़ी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था मार्टिन बर्ड के द्वारा। ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने आपका जो दसवां चैप्टर था उसके दस प्रश्नों के उत्तर को भी देख लिया। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका ग्यारहवां चैप्टर है अठारह सौ सत्तावन का आंदोलन, और इसमें पहला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ हुई थी। कब आरंभ हुई थी? 10 मई, 13 मई, 18 मई या 26 मई? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये 10 मई अठारह सौ सत्तावन। इसका दूसरा प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसमें सही उत्तर होगा option number C Lord Canning. दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका तीसरा प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पूर्व अफवाहें फैल रही थी, कौन कौन सी अफवाह सही है? बहुत सारी अफवाहें फैल रही थी, तो यहाँ पर कुल मिलाकर के तीन अफवाह दिया हुआ है, तो इसमें सही क्या है उसको सेलेक्ट करना है। जिसमें ए में दिया हुआ है कारतूसों में गाय एवं सुअर की चर्बी भरी हुई है, ये सही है। इसका बी में दिया हुआ है कि घी, आटा व शक्कर में गाय व सुअर की हड्डियों का चूरा मिल रहा है, ये भी सही है। इसका हम लोग आगे बढ़े तो तीसरी जो अफवाह है वह है कि गांवों में चापातियां एवं छावनी में कमल के फूल भेजे जा रहे हैं, ये भी सही है। यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, उक्त सभी अफवाहें फैल रही थी। इसका दोस्तों चौथा प्रश्न है कि किस महिला ने सतारा, उज्जैन, ग्वालियर आदि में 1838 से अठारह ईस्वी तक अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र किया? तो यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं ऑप्शन में, ऑप्शन में दिया हुआ है रानी लक्ष्मीबाई, और बी में है महारानी बैजाबाई सिंधिया, और सी में बेगम हजरत महल, और डी में दिया है आजीनन। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, महारानी बैजाबाई सिंधिया। तो इस तरह से हम लोगों ने चौथे प्रश्न के उत्तर को देखा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो पांचवा प्रश्न है कि पटना में, पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो यहाँ पर जो ऑप्शन देख रहे हैं, ये में पीर अली है, बी में अमर सिंह है, सी में वाजिद अली है, डी में कुंवर सिंह है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये पीर अली। आप लोग सोच रहे होंगे कुंवर सिंह, लेकिन इसने पूरे बिहार का नेतृत्व किया था, ये सिर्फ पटना का नेतृत्व नहीं किए थे। यानी कि इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये पीर अली। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो छठा प्रश्न है कि रानी लक्ष्मीबाई को और किस नाम से जाना जाता था? यानी कि झांसी की जो रानी थी तो उसको कौन कौन से नामों से जाना जाता था? तो उसको जाना जाता था छबीली, मन्नू, मणिकर्णिका, यानी कि इनमें से सभी नामों से उसको जाना जाता था।
दोस्तों, इसका सातवां प्रश्न है कि अठारह के गदर को किसने क्रांति कहा था? तो ये कहा था कार्ल मार्क्स ने, यानी कि ऑप्शन नंबर ये आपका सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका आठवां प्रश्न है कि बिहार में अठारह के विद्रोह का प्रमुख नेता था या थी, कौन था? तो ये होगा आपका सही उत्तर option number D, Kunwar Singh, जो जगदीशपुर के जमींदार थे। इसका नौवां प्रश्न है कि व्यपगत यानी कि हड़प के नीति के सिद्धांत का संबंध किससे है? तो ये सही उत्तर होगा आपका option number option number Lord Dalhousie, option number B आपका सही हो जाएगा। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका दसवां प्रश्न है कि अवध में अठारह की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो बेगम हजरत महल ने किया था, जो आपका ऑप्शन नंबर सी में है। झांसी की रानी ने कहाँ किया था? झांसी में किया था। दोस्तों, इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका बारहवां चैप्टर है उपनिवेशिक शहर, नगरीकरण, नगर योजना, स्थापत्य। और इसमें पहला प्रश्न है कि विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? यानी कि वीटी जो मुंबई में स्टेशन है, रेलवे स्टेशन, तो वह किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये, नवगोथिक शैली। तो इस तरह से हम लोगों ने बारहवें चैप्टर के पहले प्रश्न को देखा। इसका दूसरा प्रश्न है कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? दोस्तों, ये जो गेटवे ऑफ इंडिया है ये मुंबई में है और इसका निर्माण 1911 ईस्वी में किया गया था, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसका तीसरा प्रश्न है कि फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है? तो ये आपका कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसका चौथा प्रश्न है कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई, कब हुई? तो ये हुई थी 1911 ईस्वी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। पांचवा प्रश्न है कि ब्रिटिश शासनकाल में भारत में धन प्रवाह या धन प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका सही उत्तर होगा option number B, Dadabhai Naoroji ने। इसको दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो छठा प्रश्न है कि गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Indo Saracenic. तो इस तरह से हम लोगों ने छठे प्रश्न के उत्तर को देखा। सातवां प्रश्न है कि कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी 1773 ईस्वी में। दोस्तों, भारत में वर्तमान समय में एक ही सर्वोच्च न्यायालय है, वो कहाँ पर स्थित है? आप लोग कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइए। दोस्तों, इसके बाद आठवां प्रश्न है कि भारत में रेलवे की शुरुआत हुई थी, कब हुई थी? तो ये हुई थी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के समय में। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका नौवां प्रश्न है कि भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो वो वास्को डी गामा था, चौदह सौ अंठानवे में आया था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो दसवां प्रश्न है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो 1600 ईस्वी में हुई। इसका प्रश्न ऊपर में भी एक था।
इसका हम लोग आगे बढ़े तो आपका तेरहवां जो चैप्टर है महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन, और इस चैप्टर का पहला प्रश्न है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D Subhash Chandra Bose, जिसको नेताजी भी कहते हैं। और इन्होंने तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, साथ ही साथ जय हिंद का नारा भी दिया था। इसका दूसरा प्रश्न है कि 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? दोस्तों दोस्तों 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, जिसमें गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। वहीं पर ये जो खिलाफत आंदोलन है ये जनवरी 1921 में हुआ था। वहीं पर असहयोग आंदोलन भी जनवरी 1921 में हुआ था। बहुत जगह पर हम लोग देखते हैं असहयोग आंदोलन के बारे में 1920 ईस्वी लिखा रहता है, लेकिन हम लोग क्लास टेन में पढ़े हैं कि 1921 में असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। वहीं पर सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था? ये शुरू हुआ था 1930 ईस्वी में दांडी मार्च के माध्यम से। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने दूसरे प्रश्न के उत्तर को देखा। इसका तीसरा प्रश्न है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को, यानी कि ये आपका सही है ऑप्शन नंबर ये। इसका चौथा प्रश्न है कि रोलेट एक्ट कानून किस वर्ष पारित हुआ था? तो ये पारित हुआ था 1919 ईस्वी में। इसका पांचवा प्रश्न है कि असहयोग आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो इसकी शुरुआत की थी महात्मा गांधी ने जनवरी 1921 ईस्वी में। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो छठा प्रश्न है वह है कि स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? मोतीलाल नेहरू थे और चितरंजन दास थे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, बी और सी दोनों। इसका सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, जो 1930 ईस्वी में शुरू हुआ था। इसका दोस्तों आठवां प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया था? तो चंपारण में शुरू किया था 1917 ईस्वी में। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो नौवां प्रश्न है वह है कि महात्मा गांधी का जन्म हुआ था, कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को गुजरात के पोरबंदर में। इसका दसवां प्रश्न है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो दोस्तों इनके राजनीतिक गुरु जो थे वे थे गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका चौदहवां चैप्टर है भारत का विभाजन एवं अलिखित स्रोतों से अध्ययन, और इसमें पहला प्रश्न है कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इसका उत्तर होगा अठारह सौ पचासी ईस्वी में। दोस्तों अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुई थी, जिसके संस्थापक ये यो ह्यूम थे और प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। तो इस तरह से पहले प्रश्न के उत्तर को हम लोगों ने देखा। इसका दूसरा प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे कौन थे? तो वे थे सी राजगोपालाचारी, ऑप्शन नंबर ये आपका सही है।
इसका हम लोग आगे बढ़े तो तीसरा प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो भी थे सी राजगोपालाचारी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। इसका चौथा प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, किसने की थी? तो डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया था। ऑप्शन नंबर बी सही है। इसका पांचवा प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही उत्तर होगा लॉर्ड माउंटबेटन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही है। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो छठा प्रश्न है कि कैबिनेट मिशन योजना के अध्यक्ष कौन थे? तो सर स्टेफोर्ड क्रिप्स थे, जो ऑप्शन नंबर डी में आपका दिया गया है। इसका सातवां प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो वो थे ये यो ह्यूम, जो एक अंग्रेज अधिकारी थे रिटायर किए हुए। तो इस तरह से हम लोगों ने सात प्रश्नों के उत्तर को देखा। इसके बाद आठवां प्रश्न है कि मुस्लिम लीग ने मुसलमानों हेतु पृथक राष्ट्र पाकिस्तान की मांग कब उठाई? तो ये उठाया था 1940 ईस्वी में, यानी कि 1940 से पाकिस्तान का मांग करना शुरू किया और 1947 में पाकिस्तान अलग हो गया भारत से और भारत और पाकिस्तान दोनों को जो है आज़ादी मिली। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो नौवां प्रश्न है कि सुभाष चंद्र बोस ने कहां पर आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था? तो ये किया था आपका सिंगापुर में, ऑप्शन नंबर डी। इसका दसवां प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्षा कौन थी? तो ये थी एनी बेसेंट, ऑप्शन नंबर ये आपका सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपका पंद्रहवां चैप्टर आता है और पंद्रहवां चैप्टर आपका है भारतीय संविधान का निर्माण। और इसमें पहला प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये लॉर्ड माउंटबेटन। यह जो प्रश्न है ऊपर में भी एक जगह आया था। इसका दूसरा प्रश्न है कि भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? तो दोस्तों भारत जो 26 जनवरी 1950 ईस्वी को गणतंत्र हुआ था, यानी कि भारत का संविधान लागू हुआ था। इसका तीसरा प्रश्न है कि संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आगे आपका चौथा प्रश्न है कि कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। ऑप्शन ए में दिया है पैथिक लॉरेंस, बी में दिया है ए बी अलेक्जेंडर और सी में दिया है सर स्टेफोर्ड क्रिप्स। तो इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, यानी कि ये तीनों जो है कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। ठीक है, इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो पांचवां प्रश्न है, यहाँ पंद्रह हो गया, इसको पांच पढ़िएगा। तो इसमें दिया गया है कि पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? तो पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री था लियाकत अली। और दोस्तों भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? आप लोग कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिएगा। इसका छठा प्रश्न है कि संविधान के निर्माण में कितना समय लगा?
तो संविधान के निर्माण में जो दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे थे, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो सातवां प्रश्न है आपके लिए कि भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? तो भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू किया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही है। इसके बाद आठवां प्रश्न है कि भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी बने थे। इसका नौवां प्रश्न है कि संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। इसका दसवां प्रश्न जो आपका है वो क्या है कि भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारत के संविधान का जनक या पिता कहा जाता है।
तो दोस्तों ये था आपसे Jharkhand बोर्ड के इंटरमीडिएट के हिस्ट्री के पंद्रहों चैप्टर से 10-10 वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर, जिसका एग्जाम कल होने वाला है। और दोस्तों इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में कल पूछे भी जा सकते हैं। तो फिर से हम लोग कल मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you, best of luck. Board exam में बहुत अच्छे ढंग से लिखिए और फर्स्ट डिवीजन से भी ज़्यादा मार्क्स के साथ पास होइए। Thank you.